हुआ हेलो फ्रेंड्स प्रेस्टी सब्सक्राइब बॉटन और हेट दी बेल आइकन फॉर मोर सच इजी वीडियोज फ्रेंड्स आज इस वीडियो की हम बात करने वाले हैं वह ए ट्रांसलेशन एक सबसे इंपरेंट टॉपिक सबसे पहले चींश हमें यह समझना होगा कि ट्रांसलेशन होता गया है तो उसके लिए वाले मैसज को डिकॉट करके प्रोटीन बनते है उसे हम ट्रांसलेशन कहते हैं तो बिसिकली ट्रांसलेशन होता कहा है, तो हम कहसकते हैं, इन साइटो पलाजम, साइटो पलाजम मैं कहां पर? तो राइबोजोम्स पर, राइबोजोम्स में मर्ने के कोड को डिकोड करके प्रोटίν सिंसाइस किया जाता है, प्रांसलेशनमाük बेसिकली होगा क्या, तो Скरущрокर, मर्ने के उपर सारे messages होते हैं तीन nitrogen base मिलके एक codon बनाता है और एक codon एक amino acid के लिए code करता है उन सारे amino acids को जोड़ करके जो synthesize होगा उसे हम proteins कहते हैं या polypeptide chain और इस process को translation कहा जाता है तो translation का basic requirements है सबसे पहले ची translation के लिए जो लगेगा हो है DNA, 20 type के amino acids 3 type के RNA, mRNA, rRNA, tRNA ribosome, protein factory जिसे हम कहते हैं enzymes और factors लगेंगे source for energy, ATP जा तो GTP जब आप translation की बात करोगे इसमें दो सबसे important steps होते हैं सबसे पहले सारे amino acids को activate करना, दूसरा उन सब को जोड़के polypeptide chain बनाना, तो आईए देखते हैं activation of amino acids कैसे होता है so activation के लिए सबसे important चीज, एक enzyme ज़रूरत है, जिसे हम कहते हैं amino acid tRNA synthetase इस enzyme में 2 binding site है, एक amino acid के लिए होता है, जिसे कहते है amino acid binding site, जहाँ पर amino acid bind करेगा और activate हो जाएगा, दूसरा site जो है, वो है tRNA के लिए जिसे हम कहते है, tRNA binding site tRNA जब उस active site पर bind करेगा, तो amino acid उस enzyme की मदद से, और ATP की मदद से, 3 prime end पर bind करता है, इसे हम कहते है activated amino acyl tRNA या charging of tRNA या amino acylation of tRNA तीन स्टेप होता है, ट्रांसलेशन में initiation, elongation और termination, देखते हैं initiation, सबसे पहली चीज इसमें ribosomes को हमें समझना है दो sub unit होते हैं, एक छोटा sub unit और एक बड़ा sub unit दोनों sub unit को मिला के ribosome बनता है और ribosome का 70S है तो 50S और 30S दो unit मिलेंगे और ribosome बनेगा बड़ा sub unit ribosome पे तीन साइट होंगे, E site, exit site P site, peptidal site और A site जो होता है उसे हम कहते हैं amino acyl site कुछ चीजों का आपको ध्यान में रखना है, कि जो mRNA होगा messenger RNA वो हमेशा smaller sub unit को ही bind करता है जिसे हम 30S ribosome कहते हैं और 50S ribosome है वो क्या करेगा सारे TRNA को binding के लिए site प्रोवाइड करेगा सबसे important चीज, mRNA binds to smaller sub unit of ribosome और एक बार जब सबसे पहला TRNA आएगा हमेशा याद रखो, वो पहले P site पे bind करेगा, उसके बाद वाले जितने भी TRNA आएएंगे सब A site पे आएंगे A से P site और P site से E site पे जाएंगे start codon पे हमेशा AUG होता है अगर eukaryotic cell है तो methionine के लिए code करेगा और अगर prokaryotic cell है तो formal methionine के लिए code करेगा यह basic चीज हैं जो हमें जाननी है आईए देखते हैं step number 2 जिससे हम कहते हैं elongation elongation में होगा क्या basically जितने भी TRNA है वो सब amino acids को लाएंगे और code के हिसाब से anti-codon और anti-codon का pairing होगा और सारे amino acids जुडते जाएंगे और finally protein synthesize होगा remember first TRNA will always bind to the P site that is peptidyl site दूसरा वाला जो आएगा वो A site पे bind करेगा और जब P वाला TRNA E पे जाता है तो अपने amino acid को A वाले TRNA को दे करके चला जाता है और दोनो amino acid जूडते हैं by the help of linkage जिसे हम कहते हैं peptide linkage और उसको जूडने के लिए जो enzyme लगेगा उसे हम कहते हैं peptidyl transferase तो इस तरीके से जितना भी हम TRNA आएगा amino acid को ले करके पहले अपने सारे amino acids को वो previous जो next आएगा TRNA उसे दे करके चला जाता है तो अगर आप ध्यान से देखें तो ऐसा होगा पहला P side पे आगया P side के बाद जो next TRNA आएगा वो हमेशा A side पे bind होगा और A side पे bind होगा तो E side से P वाला exit करेगा तो इस animation में आप ध्यान से देख सकते हैं A side energy GTP ने provide की तो यलो वाला green पे आ गया और वो TRNA जो यलो वाला amino acid लिया था वो बाहर चला जाएगा E side से next जो आएगा वो A side पे bind होगा फिर P से अब P के पास दो amino acids है वो दोनों देके next वाले कुछ अगा जागा इस तरीके से सारे amino acids एक दूसरे से जुड़ते जाते हैं S परदी कोड़ाउन messenger RNA DNA का message carry कर रहा है और उसी message के code को decode करके सारे के सारे amino acids एक एक करके जुड़ते जा रहे हैं और finally क्या होगा जब ribosome shift होता रहेगा end पे तो last में जाकर क्यों पहुचता है stop कोड़ाउन के पास क्योंकि हमें पता है mRNA में हमेशा 5 प्राइम पे AUG होगा जो start कोड़ाउन है और 3 प्राइम पे stop कोड़ाउन होगा और stop कोड़ाउन कोहन nonsense कोड़ाउन कहते हैं तो इस तरीके से elongation factor लगेगा और सारे amino acid synthesize हो जाएंगे elongation के वक्त याद रुको ribosome move हो रहा है mRNA को पर जिससे हम trans location कहते हैं अब termination step को देखते हैं ऐसा क्या होता है कि पूरा process terminate होता है तो basically हमें क्या समझना है इसमें कि termination के वक्त 3 जो stop कोड़ाउन है उन्हें हम nonsense कोड़ाउन भी कहते हैं तो nonsense कोड़ाउन के पास 3 हो सकते हैं UA, UAG या UGA और यहाँ पर मान लिजए UA, A है और 3 termination factor आके bind करेंगे जिससे हम कहते हैं R1, R2 और S और finally यह 3 के 3 मिलके क्या करेंगे पूरे assembly को dissolve कर देंगे सदोनों ribosomes अलग tRNA अलग mRNA अलग और protein chain synthesize हो गया इसे कहते हैं translation सबसे important word poly ribosome सवाल क्या उठता है poly ribosome होता क्या है poly मतलब में नी ribosomes का मतलब आपको पता है जब mRNA का translation हो रहा है तो उस translation को complete करने के लिए बहुत बार एक सज़ादा ribosome bind कर जाते हैं और उसी process को हम कहते हैं इसी concept को कहते हैं poly ribosome क्योंकि अगर एक ribosome translation करेगा तो हो सकता है time ज़्यादा लगे जब बहुत सारे ribosome bind करेंगे तो mRNA की और tRNA की efficiency बढ़ जाती है और याद रखें जितने बार भी जो भी ribosome translation करेगा वो हमेशा एक ही type के amino acids को code करेगा क्योंकि mRNA same है code same है तो decode भी same होगा और सारे amino acids ज़ुडेंगे वो भी same होगे तो इस ribosome में same polypeptide chain many identicals are there just to increase the efficiency ribosome में दो sub unit होता है 50S और 30S 65% rRNA का बना है 35% protein का बना है इनमें कोई membrane नहीं होता 2 unequal irregular shape larger and smaller sub unit और जो cleft होता है उहाँ पर mRNA bind करता है दोस्तों उमीद करता हूँ आपको translation समझ में आया होगा give a like to this video thank you very much